हेलो फ्रेंड्स, जब भी आप NATIONAL INCOME के क्वेश्चंस लगाते हैं तो आप ये देखते हैं कि आपके आंसर्स वन टाइम में नहीं आते हैं। ऐसा क्यों होता है? इसके पीछे बहुत बड़े रीजंस हैं और बहुत सारी बारीकियाँ हैं जो आप इग्नोर करते हैं या ध्यान नहीं देते हैं, इसी कारण से आपके NATIONAL INCOME में आंसर्स नहीं आते हैं। तो आपकी ये समस्या को ध्यान में रखते हुए मैंने एक ऐसा वीडियो बनाया है जिसमें एक ही वीडियो में आपके सारे के सारे NUMERICALS OF NATIONAL INCOME cover हो जाएँगे और पूरा वीडियो देखने के बाद मुझे पूरा भरोसा है कि आपको NATIONAL INCOME के किसी भी मेथड्स के क्वेश्चन सॉल्व करने में कोई भी प्रॉब्लम फेस नहीं करना पड़ेगा। बस आपको यही प्रॉमिस करना है कि आपको ये वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है, बिना कोई पार्ट या क्वेश्चन को स्किप किए हुए। जितने भी क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे सेलेक्ट किए हुए हैं वो बहुत ही सिलेक्टेड क्वेश्चंस हैं जिसमें काफी सारी बारीकियाँ हैं, प्रिकॉशंस हैं। अगर आप उनको ध्यान से समझते हैं तो आप अपनी बुक का कोई भी NATIONAL INCOME का क्वेश्चन अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं और आपके आंसर्स भी 100% आएँगे। और आपको पता होना चाहिए कि बोर्ड एग्जाम में NATIONAL INCOME का एक क्वेश्चन 100% आता है हर बार, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है अच्छे मार्क्स स्कोर करने के लिए। अगर आपने सारे प्रिकॉशंस को ध्यान में रखते हुए क्वेश्चन सॉल्व किए तो आपके 6 मार्क्स तो पक्के हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इस बेहतरीन वीडियो को। थोड़ा टाइम जरूर लगेगा, पर आपको यह ध्यान रखना है कि यह वीडियो आपको स्किप बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि पढ़ाई में अगर आपने कोई चीज स्किप कर दिया तो सीधी सी बात है वो कॉन्सेप्ट भी आपका पूरी तरह से स्किप हो जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इसके NUMERICALS के क्वेश्चंस। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए आप यहाँ पे देख पा रहे हैं इस क्वेश्चन में आपको NATIONAL INCOME फाइंड आउट करना है एनएनपीएफसी। पहले मेथड का तो थोड़ा सा एग्रीगेट आसान रहता है क्योंकि वहां पे जीवीए MP या एनवीएफसी मिल जाता है, वीए से हम लोग पहचान लेते हैं कि वो वैल्यू एडेड मेथड का क्वेश्चन है। पर जब बाकी क्वेश्चंस या बाकी मेथड्स के क्वेश्चंस को देखते हैं तो वहां पर कुछ ऐसे टर्मिनोलॉजी लिखी रहती है, कैलकुलेट NATIONAL INCOME या DOMESTIC INCOME। तो वहां पर आपको पता होना चाहिए सबसे पहली बात कि NATIONAL INCOME का जो एग्रीगेट है उसको हम लोग एनएनपीएफसी बोलते हैं और DOMESTIC INCOME का जो एग्रीगेट होता है वो है आपका एनडीपीएफसी। तो यहाँ पे NATIONAL INCOME फाइंड आउट करना है, इसलिए मैंने लिख दिया है एनएनपीएफसी आपको फाइंड आउट करना है। इस क्वेश्चन को बहुत ध्यान से समझिएगा, मैंने बहुत ही क्वेश्चंस को पढ़ने के बाद इस क्वेश्चन को चूज किया है ताकि एक ही क्वेश्चन में आपको ज्यादा से ज्यादा प्रिकॉशंस और इंपॉर्टेंट चीजें बता दूँ, ताकि आप जितने भी क्वेश्चंस लगाएँ आपको कोई भी प्रॉब्लम फेस ना करना पड़े। तो इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे से समझिएगा। आपको एनएनपीएफसी फाइंड आउट करना है। इसके बाद आपको यह पहचानना है कि ये कौन से मेथड का क्वेश्चन है।
तो अगर आपको compensation of employees, operating surplus, rent, royalty, interest, profit या मिक्स्ड इनकम जैसे कोई भी वर्ड्स मिलते हैं तो यानी वो आपका INCOME METHOD होता है। चलिए हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन, एक रफली हम लोग चेक कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए mixed income, old age pension, dividend, operating surplus, wages and salary, सारे वर्ड्स जो मैंने आपको बताए वो सारे यहाँ पे मैच कर रहे हैं, यानी ये INCOME METHOD का क्वेश्चन है। देखिए अगर आपने गलत मेथड का चॉइस कर लिया, गलत फॉर्मूला लगा दिया तो कभी भी आपका आंसर नहीं आएगा। तो INCOME METHOD का जानने के बाद अब हम लोग को उसके कंपोनेंट्स को पहले फ्रेम आउट कर लेना है, क्योंकि डायरेक्टली हमको यहाँ पे एग्रीगेट फाइंड आउट करना है, तो इसलिए हम लोग डायरेक्टली क्या करेंगे, यहाँ पर पहले एग्रीगेट फाइंड आउट करते हैं। तो उसके लिए हम लोग पहले फ्लो बनाएँगे। फ्लो एक प्रेजेंटेशन होता है, इसमें थोड़ा सा अच्छा दिखता है आपका क्वेश्चन और आपको पूरे मार्क्स मिलने के चांसेस ज्यादा बढ़ जाते हैं। तो सबसे पहले हम लोग फ्लो बना लेते हैं। देखिए सबसे पहला फ्लो जो INCOME METHOD का होता है वो है आपका सीओई, इसको हम लोग कंपनसेशन of एम्प्लॉइज बोलते हैं। अगर सीओई नहीं गिवन होता है तो उसकी जगह पर आपको वेजेस एंड सैलरीज दिया होता है इन कैश एंड काइंड। ये पहला है। अगर आपको वो सीओई नहीं गिवन होगा तो wages and salary in cash and kind given होगा, और दूसरा जो इसका पार्ट गिवन होगा वो होगा employer contribution to SSS, यानी employer contribution to social security scheme. ये दोनों चीजें दी होती हैं तो सीओई नहीं गिवन होता है, और अगर सीओई गिवन है तो फिर ये चीजें नहीं दी होती हैं। और आपको ध्यान रखना है, कभी भी एग्जाम्स में ऐसा होता है कि कई बार आपको अंदर के भी कंपोनेंट्स दे देते हैं और बाहर का भी कंपोनेंट दे देते हैं, तो आपको याद रखना है कि कभी भी आपको अगर दोनों कंपोनेंट्स गिवन है तो आपको हमेशा ऊपर के कंपोनेंट को ही काउंट करना है, इनसाइड के कंपोनेंट्स को काउंट नहीं करना है। तो पहला आपका है सीओई है। सेकंड जो कंपोनेंट है वो है आपका ऑपरेटिंग सरप्लस। आपको फर्स्ट में सेकंड ऐड करना होता है। ऑपरेटिंग सरप्लस भी कई बार क्वेश्चन में नहीं गिवन होगा तो वहाँ पर आपको उसके कंपोनेंट्स दिए होंगे rent and royalty, interest, profit. Rent, royalty, interest, profit आपका गिवन होगा और उनको आप ऐड कर देंगे तो आपका ऑपरेटिंग सरप्लस निकल आएगा। इसके बाद जो थर्ड कंपोनेंट है वो है आपका मिक्स्ड इनकम।
तो ये तीनों कंपोनेंट्स को ऐड करने के बाद ये मेथड सबसे अलग है, क्योंकि इन तीनों कंपोनेंट्स को ऐड करने के बाद जो यहाँ पे निकलता है उसको हम लोग एनडीपीएफसी बोलते हैं। ये डोमेस्टिक इनकम कहलाती है। और डोमेस्टिक इनकम में अगर हम लोग प्लस एनएफआईए कर देते हैं, net factor income from abroad, तो आपका जो निकलता है वो एनएनपीएफसी निकलता है, यानी इसी को हम लोग NATIONAL INCOME बोलते हैं। अब आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा सर कि हम लोग डायरेक्टली क्या मैथमेटिकली सॉल्व नहीं कर सकते हैं, तो बिल्कुल मैं आपको बता दूँ आप सॉल्व कर सकते हैं, पर जब आप इस तरीके से क्वेश्चन को प्रेजेंट करते हैं तो वो देखने में भी अच्छा लगता है, और दूसरी बात आपके मिस्टेक्स के चांसेस कम हो जाते हैं, क्योंकि हमने बहुत ही पार्ट्स में इस क्वेश्चन को लिखा हुआ है। मैथमेटिकली सॉल्व करने के चक्कर में प्लस माइनस की गलती हो जाती है और वहां पर आपका आंसर नहीं आता है। तो सारे फॉर्मेट को लिखने के बाद अब हम लोग इसकी वैल्यूज को प्लेस करेंगे वन बाय वन, जैसा मैंने आपको बताया है, बिल्कुल भी आपको सीरियल नहीं तोड़ना है। पहली वैल्यू दिया है देखिए मिक्स्ड इनकम, तो मिक्स्ड इनकम के सामने 500 हम लोग लिख देंगे लास्ट में। ये हमको प्लस करना है तो हम यहां प्लस का साइन बना देंगे। ओल्ड एज पेंशन, अब ये सीओई के कंपोनेंट्स हैं wages and salaries in cash and kind और employers contribution to social security scheme. Old age pension जो होती है वो एक प्रकार की ट्रांसफर इनकम होती है। ट्रांसफर इनकम वो होती है जिसको आप लोग अर्न नहीं करते हो, रिसीव करते हो, और ऐसी चीजों को हम लोग NATIONAL INCOME में काउंट नहीं करते हैं। तो इसके बगल में हम लोग यहां पे क्रॉस बना देंगे, इसको हमको इंक्लूड नहीं करना है क्योंकि ये ट्रांसफर इनकम है। इसके बाद डिविडेंड दिया हुआ है, तो डिविडेंड आपके प्रॉफिट का पार्ट होता है, तो आप डिविडेंड यहां पर 100 लिख देंगे। इसके बाद देखिए यहां पे ऑपरेटिंग सरप्लस गिवन है 900, तो अगर ऑपरेटिंग सरप्लस गिवन होता है क्वेश्चन में तो इसके इनसाइड के कोई भी पार्ट दिए हों वो आपको काउंट नहीं करना है। अगर आपने ये प्रिकॉशन समझ लिया तो आपके 100% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, आपको कोई भी इनसाइड के कंपोनेंट्स को ऐड नहीं करना है। तो ऑपरेटिंग सरप्लस यहां पे दिया है 900, तो हम लोग यहां पर प्लस 900 लिख देंगे।
अब जो हमने यहाँ पे बताया आपको कि यहाँ पे देखिए प्रॉफिट दिया हुआ था, प्रॉफिट का कंपोनेंट डिविडेंड पर, क्योंकि हमने ऑपरेटिंग सरप्लस लिख दिया है तो उसको हम लोग हटा देंगे। ये सबसे बड़ी गलती जो हम लोग कर देते हैं वो यही है। इसके बाद देखिए वेजेस एंड सैलरीज दिया हुआ है, तो वेजेस एंड सैलरीज आप यहां लिख देंगे, 500 गिवन है। इसके बाद प्रॉफिट्स गिवन है। अब मैं आपको बता चुका हूं ऑलरेडी कि आपने ऑपरेटिंग सरप्लस लिख दिया है तो प्रॉफिट की यहां पर कोई भी जरूरत नहीं है, ये आपकी वैल्यू काउंट नहीं होगी, ये वैल्यू आपकी काउंट नहीं होगी। आप इसके सामने क्रॉस बना दीजिए ताकि बाद में गलती से उसको ऐड ना कर दें। फिर दिया है employer contribution to social security scheme, यहां पे लिखा हुआ है employer contribution to social security scheme, तो हम यहां पर वैल्यू लिख देंगे 50। और ये सारी वैल्यू हमको ऐड कर देनी है। इसके बाद देखिए दिया हुआ है net factor income from abroad, पर ये माइनस में वैल्यू दी हुई है, पर यहां पे देखिए क्वेश्चन में दिया है प्लस एनएफआईए और करना हम यहां पे दे दिया क्वेश्चन में माइनस, तो हम लोग यहां पे माइनस ही लिखेंगे, माइनस टेन। फिर consumption of fix capital, consumption of fix capital depreciation का दूसरा नाम है। क्वेश्चन में कहीं पर भी हमको कंजम्पशन ऑफ फिक्स कैपिटल नहीं निकालना है तो हम लोग इसमें इसका यूज नहीं करेंगे, इसके सामने भी क्रॉस कर देंगे। अब इसके बाद नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस दिया है, ये 50 है। यहां पे क्वेश्चन में आप एक बार नजर डाल दीजिए, कहीं पर भी नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस नहीं गिवन है, तो यानी इसकी भी जरूरत नहीं है, इसको भी हम लोग कैंसिल कर देंगे। तो ये पहचान होती है INCOME METHOD की। इस तरीके से क्वेश्चंस को आपको प्लेस करना है। जब सारी वैल्यूज को आप चेकआउट कर लें, कौन सी वैल्यू काउंट होनी है, कौन सी वैल्यू काउंट नहीं होनी है, उसके बाद ही आप यहां पर कोई भी सॉल्यूशंस करेंगे। तो हमने सारी वैल्यूज अब लिख दिया है, यहां से हमने पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया अपना काम। अब हमको सिर्फ कैलकुलेशन करना बचा है, वो ज्यादा बड़ा टास्क नहीं है। मेन होता है प्लेसमेंट करना। अगर आपने प्लेसमेंट सही कर दिया है तो निश्चित ही आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। तो अभी यहां पे हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखिए अगर हम इन सबको फाइंड आउट करते हैं तो 500 प्लस 500 हो जाएगा 1000 प्लस 900, 1950। तो ये सारी वैल्यूज को ऐड करने के बाद देखिए आपका आ गया 1950। अब इसमें हम लोग प्लस एनएफआईए करेंगे, पर एनएफआईए की वैल्यू देखिए यहाँ पे माइनस में दी है, तो आपकी वैल्यू जो फाइनली माइनस करने के बाद आएगी वो 1940 आएगी।
तो इस तरीके से आप N N P F C find out देखिए हमने यहाँ पे कर लिया है, वो आई है 1940 और वैल्यूज यहाँ पर करोड़्स में दिखा हुआ है, तो हम लोग यहाँ पे लास्ट में करोड़्स लिख लेंगे। तो इस तरीके से आप बहुत अच्छे से प्रेजेंट करके क्वेश्चन को पूरे मार्क्स अचीव कर सकते हैं। तो ये है हमारा first variety of national income का क्वेश्चन जो है INCOME METHOD से। अब इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे वो सेकंड वैरायटी होगी INCOME METHOD की। तो चलिए अब आप सामने स्क्रीन पे नेक्स्ट क्वेश्चन देख पा रहे हैं, इसको देखते हैं कैसे आप इसमें आइडेंटिफाई करेंगे कि कौन से मेथड का क्वेश्चन है और कैसे इसको सॉल्व करेंगे। तो इस क्वेश्चन में जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आपको G N P M P निकालना है। अब आपको पहचानना है कि ये कौन से मेथड का क्वेश्चन है। तो जैसे मैंने आपको बताया है कि अगर आप INCOME METHOD का क्वेश्चन देखेंगे तो वहां पर आपको कुछ वर्ड्स मिलेंगे जैसे कि compensation of employees, rent, royalty, interest, profit. अगर आपको ये सारे वर्ड्स मिलते हैं क्वेश्चन के अंदर तो वो INCOME METHOD का क्वेश्चन होता है। चलिए देख लेते हैं, जैसे कि यहाँ पे देखिए रेंट मिल गया है, डिविडेंड मिल गया है, मिक्स्ड इनकम मिल गया है, इंटरेस्ट मिल गया है, कंपनसेशन of एम्प्लॉय सीओई मिल गया है। तो अगर ये सारे वर्ड्स आपको मिल रहे हैं तो वो INCOME METHOD का क्वेश्चन कहलाएगा। अब जैसा कि हमने पिछले क्वेश्चन में देखा था, सबसे पहले हमको इसका फ्लो बनाना पड़ता है। फ्लो आप बना लीजिए, वो प्रेजेंटेशन होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करते समय। और उसके बाद फिर उसमें वैल्यू को एक एक करके लाइन से सीरियल से आपको वैल्यूज को प्लेस करना है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग फ्लो बना लेते हैं। तो INCOME METHOD है क्योंकि इसलिए हम लोग इसका INCOME METHOD का फ्लो बनाएंगे। सबसे पहले हमको पता है पहला कंपोनेंट हमारा सीओई होता है। अगर सीओई नहीं गिवन होता है तो उसके पार्ट्स दिए रहते हैं, wages and salaries, in cash and kind. इसके बाद इसका सेकंड कंपोनेंट दिया रहता है employer contribution to social security scheme, triple S का मतलब सोशल सिक्योरिटी स्कीम। सीओई के बाद आपका सेकंड जो कंपोनेंट है वो है ऑपरेटिंग सरप्लस। तो हम यहाँ पे ऑपरेटिंग सरप्लस लिख लेते हैं। इसको हमको ऐड करना होता है सीओई में। ऑपरेटिंग सरप्लस अगर गिवन नहीं होता है क्वेश्चन में तो वहां पर आपको rent and royalty, interest, profit, ये, ये चार चीजें दी होती हैं, रेंट, रॉयल्टी, इंटरेस्ट, प्रॉफिट। इसके बाद जो थर्ड कंपोनेंट है वो है आपका मिक्स्ड इनकम।
और जब आप तीनों को ऐड कर देंगे COE plus operating surplus plus mixed income, तो आपका जो वैल्यू आएगी उसको हम लोग एनडीपीएफसी बोलेंगे और यही हमारी डोमेस्टिक इनकम कहलाती है। डोमेस्टिक इनकम निकालने के बाद यहां से हमारा ये फ्लो कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद हमको क्वेश्चन देखना होता है कि क्वेश्चन में हमको क्या वैल्यू फाइंड आउट करना है और उसके बाद उसके हिसाब से हम लोग फॉर्मूला क्रिएट करते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे जीएनपी MP लिखा हुआ है, तो यानी आपको जो फाइनल वैल्यू है वो जीएनपी MP निकालना है। तो हम यहाँ थोड़ा सा स्पेस छोड़कर यहाँ पे लिख देंगे जीएनपी MP, ये हमारी फाइनल वैल्यू है जो हमको निकालनी है। अब इसके लिए हम लोग फॉर्मूला क्रिएट कर लेंगे। देखिए ध्यान से GOLDEN RULES का यूज करते हुए नेट यहाँ पर गिवन है और आपको फाइंड आउट ग्रॉस करना है। तो नेट को ग्रॉस में बदलने के लिए आपको प्लस डेप्रीसिएशन करना पड़ता है, तो यहाँ पर आप प्लस डेप्रीसिएशन लिख देंगे। इसके बाद देखिए यहाँ डोमेस्टिक दिया है, आपको इसको नेशनल में कन्वर्ट करना है। तो डोमेस्टिक को नेशनल में कन्वर्ट करने के लिए प्लस एनएफआईए करना पड़ेगा आपको। और यहां पर फैक्टर कॉस्ट दिया है और आपको उसको कन्वर्ट करना है मार्केट प्राइस में, तो यहां पर आपको प्लस एनआईटी करना पड़ेगा। ये हमारा कंप्लीट फ्लो है। ये बनाना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपने सही तरीके से फ्लो बना दिया है तो निश्चित ही उसमें वैल्यू प्लेस करने में आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। इतना करने के बाद अब हमको नेक्स्ट क्या करना है, ये लाइन से इनकी वैल्यूज को प्लेस करना है इन पर्टिकुलर कंपोनेंट्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लिखा इनडायरेक्ट टैक्सेस। मैंने आपको बताया था कि इनडायरेक्ट टैक्सेस जो होता है वो एनआईटी का पार्ट होता है, और एनआईटी जब भी आप निकालते हैं तो उसमें इनडायरेक्ट टैक्सेस पहले लिखते हैं और उसमें से सब्सिडी आप माइनस कर देते हैं। तो यहाँ पर हम वैसे ही करेंगे, इनडायरेक्ट टैक्सेस हमारा 200 है तो हम यहाँ पर 200 लिख देंगे। इसके बाद कंजम्पशन ऑफ फिक्स कैपिटल 100 दिया हुआ। Consumption of fix capital depreciation का सेकंड नेम है, तो आपको क्वेश्चन में अगर कंजम्पशन ऑफ फिक्स कैपिटल मिलता है तो यानी वो क्या दिया हुआ है, डेप्रीसिएशन दिया हुआ है। देखिए यहाँ पे डेप्रीसिएशन लिखा हुआ है, तो इसके सामने आप 100 यहाँ पे लास्ट में लिख देंगे प्लस करके 100 ऑफ डेप्रीसिएशन। इसके बाद नेक्स्ट जो है देखिए FACTOR INCOME टू अब्रॉड, और इसके बाद दिया है FACTOR INCOME फ्रॉम अब्रॉड। ये मैं आपको बता दूं कि ये एनएफआईए का कंपोनेंट होता है, net FACTOR INCOME फ्रॉम अब्रॉड। अगर net FACTOR INCOME फ्रॉम अब्रॉड यानी एनएफआईए नहीं गिवन है तो निश्चित ही उसके ये दोनों कंपोनेंट्स गिवन होंगे, FACTOR INCOME टू अब्रॉड और FACTOR INCOME फ्रॉम अब्रॉड। तो इसमें आपको फ्रॉम को पहले लिखना होता है, फ्रॉम में से टू को माइनस करना है यहाँ पर आपको। तो देखिए फ्रॉम यहाँ पर गिवन है 320, तो 320 हम पहले लिख देंगे और 2 उसमें से माइनस कर देंगे तो 320 में से 250 हमको माइनस करना है। आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा सर इसको बाहर क्यों नहीं लिख रहे हैं, तो बाहर हमको तब लिखना है जब इसको हम लोग फाइनली कैलकुलेट कर लेंगे इसकी वैल्यू। इसके पहले हम लोग अगर कोई डायरेक्ट वैल्यू गिवन है तो उसकी हम वैल्यू डायरेक्टली यहां लिख देते हैं, पर अगर इनसाइड की कोई वैल्यू दी है तो उसको हम लोग पहले कैलकुलेट करेंगे, उसके बाद उसकी फाइनल वैल्यू को बाहर लिखेंगे। इसके बाद देखिए रेंट लिखा हुआ है, रेंट 250 है तो रेंट के सामने हम यहां पर 250 लिख देंगे। इसके बाद डिविडेंड गिवन है 220, पर देखिए डिविडेंड यहां पर कहीं पर भी गिवन नहीं है, पर मैं आपको बता दूं कि प्रॉफिट जो होता है, कई बार प्रॉफिट नहीं गिवन होता है तो प्रॉफिट की जगह पर आपको उसके तीन पार्ट मिलते हैं, एक है कॉर्पोरेट टैक्स, एक है डिविडेंड और एक है रिटेन्ड अर्निंग। तो प्रॉफिट की जगह पर कई बार आपको तीन वर्ड्स मिलते हैं, कॉर्पोरेट टैक्स, डिविडेंड और रिटेन्ड अर्निंग। तो प्रॉफिट अगर क्वेश्चन में गिवन नहीं होगा तो उसके ये पार्ट्स गिवन होंगे। तो यहां पर आपको डिविडेंड गिवन है 220, तो हम डिविडेंड की जगह पर 220 लिख देंगे। मिक्स्ड इनकम गिवन है देखिए 120, तो मिक्स्ड इनकम की सामने हम, क्योंकि फाइनल वैल्यू है तो इसको हम लोग यहां बाहर लिख देंगे। जिसकी भी फाइनल वैल्यू गिवन नहीं होती है उसको हम लोग पहले इनसाइड सॉल्व करते हैं, उसके बाद उसको फाइनली बाहर लिखते हैं। इसके बाद लिखा है सेविंग ऑफ प्राइवेट सेक्टर, यहाँ पे 200 गिवन है, तो मैं आपको बता दूं सेविंग ऑफ प्राइवेट सेक्टर जो है वो प्रॉफिट का ही पार्ट है और ये रिटेन्ड अर्निंग जो हमने शॉर्ट में आर ई लिखा हुआ है, ये रिटेन्ड अर्निंग का सेकंड नेम है सेविंग ऑफ प्राइवेट सेक्टर। तो यहां पर 200 लिख देंगे। और इसके बाद गिवन है इंटरेस्ट, तो इंटरेस्ट की वैल्यू फाइनल है तो इसको हम लोग बाहर लिख देंगे 100। इसके बाद सब्सिडीज गिवन है देखिए 200, तो सब्सिडीज इसका पार्ट है नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस का, तो हम लोग यहां पर 200 लिख देंगे। इसके बाद कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज दिया हुआ है 500, तो कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज अगर दिया है तो फिर इनसाइड की कोई भी कंपोनेंट्स को हम लोग नहीं काउंट करते हैं, ना ही wages and salaries in cash को और ना ही employers contribution to social security scheme को। तो सीओई गिवन है तो हम लोग सीधे सीओई बाहर लिख देंगे, सीओई के सामने पांच सौ रुपए।
और लास्ट है कॉर्पोरेट टैक्स। कॉर्पोरेट टैक्स मैंने बताया आपको कि प्रॉफिट का पार्ट होता है, यह है 400, तो हम यहां पर 400 लिख देंगे और प्लस का साइन बना देंगे। तो इस तरीके से देखिए हमने एक एक कंपोनेंट्स को अटेंटिव पहली बात रीड आउट किया है, लाइन से आपको रीड आउट करना है और यहां पर चेक करना है कि इनमें से कौन से पार्ट में आ रहा है। पर मैं आपको बता दूं, जब तक आपको इसके इनसाइड के पार्ट्स भी नहीं पता होंगे, जैसे कि ऑपरेटिंग सरप्लस के ये तीन कंपोनेंट हैं, रेंट, रॉयल्टी, इंटरेस्ट, प्रॉफिट, फिर प्रॉफिट के भी कुछ पार्ट्स हैं, कॉर्पोरेट टैक्स, डिविडेंड और रिटेन्ड अर्निंग। तो ये सारी चीजें आपको कहीं ना कहीं याद करना पड़ता है, याद करने के बाद ही आप इनको सॉल्व कर सकते हैं। ये सारी चीजों को यहां पर नोट डाउन करने के बाद जब ये फाइनल वैल्यू आप लिख देंगे, इसके बाद ही आपको कैलकुलेशंस में आगे बढ़ना है। अब हमको यहां से कुछ भी मतलब नहीं है, अब हमारा यहां से पूरा काम पूरा हो चुका है, अब हमको उधर पे ध्यान देना है कैलकुलेशन पे। तो कैलकुलेशन बहुत आराम से करिए, सावधानी से करिए। तो देख पा रहे हैं आप यहाँ पे 500 लिखा है, इसमें आपको 250 ऐड करना है, फिर 100 ऐड करना है और इसकी वैल्यू को भी टोटल करके बाहर लिखना है। तो अगर हम इसको टोटल करते हैं तो 400 प्लस 200 620 एंड 820, तो हम यहाँ पर टोटल जो वैल्यू आई है वो 820 यहाँ पर लिख देंगे। अब हमको ये 500 में 250 प्लस 100 प्लस 820 और प्लस 120 करना है, तो जो आपकी वैल्यू आएगी तो 500 प्लस 250 प्लस 100 और 820 करने के बाद जो वैल्यू वो आएगी 1790। और इसमें अब हम लोग नेक्स्ट जो है वो इसको भी सॉल्व कर लेते हैं। तो 320 में से 250 माइनस करने पर जो वैल्यू आती है वो 70 आएगी और इसको हमको प्लस करना है तो हम यहां पर प्लस 70 लिख देंगे। इसके बाद एनआईटी को सॉल्व कर लेंगे तो 200 माइनस 200 यहां पर 0 आ जाएगा, तो हम यहां पे प्लस 0 लिख देंगे और इसका भी फाइनल कैलकुलेशन कर देंगे। तो इन सबको ऐड करने के बाद जो वैल्यू आएगी वो है 1960 करोड़। क्वेश्चन में सारी वैल्यू करोड़ में दी है, तो ये ध्यान रखिएगा, सबसे बड़ी मिस्टेक होती है हम इसमें यूनिट नहीं लिखते हैं। सारी टोटलिंग करने के बाद जो वैल्यू आई है जीएनपी MP की वो है 1960 करोड़। तो ये है आपका एक बेहतरीन क्वेश्चन। मैं जितने भी क्वेश्चंस आपको बता रहा हूं बहुत ही सिलेक्टेड क्वेश्चंस हैं, बहुत ही उसमें प्रिकॉशंस होते हैं, बारीकियां होती हैं, तो आप उसको बहुत अच्छे से समझिए बिना कोई पार्ट को मिस किए हुए। अब इसके बाद हम लोग एक और क्वेश्चन देखते हैं जिसमें हम लोग इनसाइड वैल्यू का फाइंड आउट करेंगे, यानी मिसिंग वैल्यू का फाइंड आउट करेंगे। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो अब हम, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज इसको अधिक से अधिक लाइक शेयर जरूर कर लीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, और हमारा चैनल missioncommerce जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आप हमारे देख सकें।
तब तक के लिए थैंक यू.